नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. सब कहते हैं कि बैचलर्स की जो डिग्री होती है वो आज के ज़माने में इनफ नहीं है to make good money, to have a good career. Masters degree लेना इज़ ऑफ अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस। तो आज हम इस वीडियो में यही देखेंगे कि क्या मास्टर्स की डिग्री है वो वर्थ है या नहीं। सो, दोस्तों आज हम एनालाइज करेंगे कुछ पॉइंटर्स के बेसिस पे कि अगर आप मास्टर्स करते हैं तो आपकी डिग्री जो है वो कितनी वर्थ है। सो, सबसे पहले हम आ, हम एनालाइज करेंगे on the basis of cost that you have to pay to get a master's degree. Secondly हम एनालाइज करेंगे on the basis of time that you have to spend to do a master's degree. Thirdly हम डिस्कस करेंगे कि master's degree करने के बाद आपको क्या पे पैकेजेस मिलते हैं और जितना पैसा आप master's degree में डालते हैं क्या आप वो पैसा रिकवर कर पाते हैं, और अगर कर पाते हैं तो कितना समय लग जाता है वो पैसा रिकवर करने में। इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि master's degree करने के प्रोफेशनल लाइफ में और पर्सनल लाइफ में क्या Benefits होते हैं। So let's start with our video. So दोस्तों सबसे पहले to do a master's degree from a reputed institute on an average आपको कम से कम 10 से 15 लाख एक साल का सिर्फ फीस में डालना पड़ता है। तो हम पकड़ते हैं कि अराउंड 30 लैक्स आपकी फीस में जाते हैं। अब 30 लैक्स ये एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है you know, और हम जैसे मिडिल क्लास लोगों के लिए जो कि सारी चीज़ें खुद से करते हैं उनके लिए तो बहुत ही बड़ी अमाउंट हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर आप master's degree करना चाहते हैं और आपके स्कोर्स अच्छे हैं तो आपको बहुत सारी बैंक्स जो है वो लोन्स बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में देती है। सो, दोस्तों 25 से 30 लाख ये ऑब्वियसली एक बहुत ही बड़ी अमाउंट है, आ, लेकिन बहुत सारी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, बैंक्स है जो आपको लोन्स प्रोवाइड करती है और ये जो एजुकेशन लोन्स होते हैं उनके रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं। अब एजुकेशन लोन में दो टाइप के लोन्स होते हैं, एक होता है सिक्योर्ड और दूसरा होता है अनसिक्योर्ड लोन। सिक्योर्ड लोन में आपको कुछ कोलैटरल में प्रोबेबली प्रॉपर्टी या ऐसा कुछ रखना पड़ता है और अनसिक्योर्ड लोन में आपको ऐसी कोई चीज़ की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन उस केस में आपके जो स्कोर्स है वो बहुत ही ऑप्टिमम या बहुत ही हाई होने ज़रूरी है। अब जब आप master's degree कर रहे हैं तो master's degree के लिए समय कितना लगता है? दोस्तों आज के टाइम में बहुत ही ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हैं in terms of investing time for your master's degree. Usually traditionally ये जो डिग्री है ये 2 से 3 साल में होती थी, लेकिन आज आपके पास 2 साल का ऑप्शन अवेलेबल है। लेकिन उसके साथ ही फास्ट ट्रैक प्रोग्राम्स भी अवेलेबल है जहाँ के आप प्रॉबेबली एक ही साल में सारे क्रेडिट्स ख़त्म कर सकते हैं। तो उस केस में आपको अपनी मास्टर्स की जो डिग्री है वो एक साल में मिलेगी। इसके अलावा ट्रेडिशनली जो दो साल में हम डिग्री ख़त्म करते हैं मास्टर्स की, वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। तीसरा दोस्तों, ड्यूअल डिग्री प्रोग्राम्स भी अवेलेबल है। दोस्तों, इन प्रोग्राम्स में आप अपना bachelors as well as masters एक साथ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती है वो ड्यूअल स्पेशलाइजेशन के भी ऑप्शंस देती है, जहाँ के आप दो specializations, for example international business और मार्केटिंग एक साथ कर सकते हैं। Again this is somewhat like accelerated program जहां आपको कम समय में ज़्यादा पढ़ के क्रेडिट्स ख़त्म करने पड़ते हैं। इसके अलावा दोस्तों पार्ट टाइम प्रोग्राम्स भी अवेलेबल होते हैं जहां के आप अपने लेजर के साथ you know जितना भी आपको समय चाहिए उसके हिसाब से पार्ट टाइम में ही पढ़ के अपनी पढ़ाई ख़त्म कर सकते हैं मास्टर्स की। सो अगेन जो टाइम इन्वेस्टमेंट वाला विषय है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल है when it comes to going for masters course. Point number three, आपने इतना इन्वेस्ट किया है, आपने इतना टाइम दिया है, तो what is your R O I, what is your return of investment दोस्तों। अब अगर हम सैलरी पैकेजेस की बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा वेरी करता है इंडिया में, क्योंकि हो सकता है कहीं किसी एम बी ए ग्रेजुएट को बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार ही मिलता हो, कहीं किसी एम बी ए ग्रेजुएट को दो या तीन लाख पर मंथ मिलता हो। सो, दोस्तों, अगर आपने एक रिपीटेड you know college से पढ़ाई की है और एक आप अच्छी कंपनी में काम करते हैं जो आपको you know pay you well, who are good pay masters, तो मुझे ऐसे लगता है कि ऑन एन एवरेज सिक्सटी थाउजेंड से लेके वन लाख के बीच में आपका मंथली सैलरी होना चाहिए। ओके, uh, मुझे ऐसे लगता है कि अगर फिफ्टी लैक्स आपने इन्वेस्ट किया है तो मोटा मोटा आपकी पढ़ाई ख़त्म होने के बाद दो साल में आपको अपनी जो इन्वेस्ट आपने जो भी पैसा किया है वो रिटर्न हो जाएगा। प्लस दोस्तों, एक Master's Degree करने के बाद आपकी क्रेडिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। आई I mean mean, अगर हम प्रोफेशनली बात करें कि एक Master's Degree करने के क्या फ़ायदे हैं, तो आपकी क्रेडिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, आपके पे पैकेजेस इंक्रीज हो जाते हैं, आपके प्रमोशन के रेट्स बढ़ जाते हैं। और एक स्टडी कहती है कि जितने भी लोग Master's Degree करते हैं उनमें से 81% जो है लोग वो एम्प्लॉयड होते हैं। तो दोस्तों, अगर आप एक Master's Degree करते हैं तो उसके बाद जो आपका एम्प्लॉयमेंट का रेट है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, एक सर्वे कहता है कि 81% of the people, you know, अगर 100% हम पकड़ें कि लोग मास्टर्स कर रहे हैं तो उसमें से 81% जो लोग हैं they end up with a good employment. So दोस्तों, मास्टर्स करने से हमारा एम्प्लॉयमेंट रेट भी बहुत बढ़ जाता है, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती है। और अगर मैं पर्सनल स्पेस की बात करूँ तो एक मुझे लगता है सेंस ऑफ अचीवमेंट होता है, सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है, आपका फ्यूचर जो है वो थोड़ा स्टेबल हो जाता है। सो, दोस्तों, मेरे हिसाब से Master's Degree के लिए एम करना is a very good choice.
एंड uh, मुझे ऐसा लगता है कि नॉलेज जो होता है ना या एजुकेशन जो होता है it always helps you to grow as a person. तो मुझे ऐसा लगता है कि पढ़ाई करनी अच्छी बात होती है और master's degree लेना मुझे ऐसा लगता है कि is totally worth it. तो दोस्तों अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much, God bless you all.